आज हम सुरू करने जा रहे हैं लेशन 4 दारे ट्रेप रिटन राई सलमा लेगललॉफ लेट ट्रेप या आप सभी जानते हैं रेट ट्रेप का मतलब होता है चुहेदान अब लेशन का नाम लेट ट्रेप है तो जाहिर सी बात है इसमें एक लेट ट्रेप बनानेders की कहनी है जो paddler, tramp और vagabond के नाम से भी जाना जाता है paddler, student paddler बोलते हैं जो door to door समान बेचता है तो ये एक red track बनाने वाले की कहनी है कहनी के जो main characters हैं वो paddler, paddler, adla, iron master, crafter और ये नाम निल सोलफ और captain one is tall निल सोलफ, iron master दोरा दिया गया paddler को क्योंकि उसने अपना friend समझ लिया था उसको और captain one is tall ये title दिया था adla ने उसको देखिए जो कहनी है वो शुरुआत जो कहनी की है paddler जो की वो rat trap बनाता है और door to door बेचता है लेकिन इसकी जीवी का इसी से भी नहीं चलती ये भीग भी मांग लेता है और इस तरह से ये जो है अपना गुजारा करता है एक दिन ये समान अपने rat trap बेचता बेचता जो है इससे लेट हो जाता है तो ये एक cottage देखता है crafter की crafter भी एक character है और crafter का मतलब होता है जो किराय पर जमीन थोड़ी बहुत जमीन पर अपना गुजर वसर करता है किराय पर लेकर उसको crafter बोलते है तो crafter की cottage दिखाई दी से crafter अकेला ही रहता है लोन नी लेंस का सिखार है वो ना उसके बीवी हैं ना बच्चे हैं अकेला रहता है तो जब इसने पैडलर को देर हो गई इसने नौक किया cottage का दरवाजा तो उसने बड़ी warmly इसको receive किया बड़ी जोर से इसका स्वागत किया क्योंकि वो समझ रहा था कि कम से कम भाई आज मेरे साथ कोई बात करने वाला होगा उसने इसको porridge खिलाया इसके साथ एक game, card जैसा game मजोलिस वो इसके साथ खिला और खूब बाते की और अपना tobacco pipe इसके साथ सेयर किया अगले दिन ये दोनों अपने काम पर निकल जाते हैं और जो paddler है वो अपने चला जाता है, crofter अपने काम पर चला जाता है अब इस बीच पैडलर आदे घंटे बाद वापिस आता है और सिसा तोड़कर पैडलर, crofter के पाउस से थर्टी क्रॉणर के तीन नोट निकाल कर ले जाता है वो थर्टी क्रॉणर उसने उसके सामने गिनकर ही रखे दे उसके सामने गिनकर भी इस वज़े से रखे थे कि कहीं इसे ऐसा ना लगे कि भाई मैं इसका विश्वास नहीं करता और वो क्रॉणर चुराने के बाद ये चल देता है सड़क पे तब इससे रिलाइज होता है कि यार ये सारा संसार जो एक रैट ट्रैप है और हम छोटी-छोटी बेट्स में फसते जाते हैं आज मैं भी उस बेट का सिकार हो गया है लेकिन क्रॉणर चुराने के बाद इसको रिलाइज होता है कि कहीं सैरिफ मुझे पकड़ना ले और ये सौर्ट लेना चाता है सौर्ट कर लेने के बाद ये एक जंगल में की तरफ उड़ जाता है लेकिन इस रास्ता नहीं मिलता थक हार के ये एक पेड़ के निच्चे बैड़ जाता है बहुत परेसान ठंड है और इस ऐसा लगता है कि सायद आज इसकी लाइब ना बचे क्योंकि बहुत टायल था ठंड काफी थी फिर इसना हैमर की अवाज सुनी और हैमर की जो ये अवाज थी ये एक आईरन मिल्स आ रही थी उसका नाम था रैम्स जो आईरन मिल्स आईरन मास्टर इसके ओनर थे तो अपनी रात बिताने के लिए ये वहाँ चला जाता है और एक फनिस के सामने ये लेड जाता है आईरन मास्टर उसकी बेटी एडला जो है वो इंस्पेक्शन पर बाई चांस उस दिन आते हैं और आईरन मास्टर इसे ये समझता है कि ये उसकी रेजिमेंट का जो उसका साथी था नील सोलाफ है और वो इसको उपना फ्रेंड का बुलाते हैं लेकिन ये रियलिटी नहीं बताता इस वज़े से नहीं बताता क्योंगी इससे लगता है कि ये मेरा जो है कुछ हेल्प कर सकते हैं पैसे वगरा देखकर लेकिन बात में आईरन मास्टर इसको बोलते हैं क्रिस्मस की ण aqui हम तुम्हें क्रिस्मस पर इन्वाइट करते हैं क्योंकि आईरन मास्टर उसकी बिट्टी अकेलियर रहते हैं वो भी एक तरसे लोनलिनस क्रॉप्टर जैसे लोनलिनस का शिखार था भी कहीना कहीं ऐसे थे हलागी दोनों बाइब बीटी रहते थे लेकिन वह नहीं जाना चाहता क्योंकि उसने 30 क्रॉनर चुराए हुए दे उसे लग रहा था कि मैं अगर इनके साथ चला गया तो कहीं मैं पकड़ा ना जाओं लेकिन फिर जो एडला एडला उनकी जो पैडलर क निखा को पहचान जाती है नजरों से पहचान जाते है कि ये कुछ ना कुछ आदमी जो एकरबड कर गया आया है और लेकिन ये वैसे सही हो सकता है उसने उसकी नजरों को पहचान लिया और उसने पॉलाइट रिक्वेस्ट की कमपेशन के साथ तो मान गया अब वो क्रिसमस के लिए उन्होंने उसे invite किया वो उनके साथ चला जाता है अगले दिन उसको नलाया जाता है बाल कटाया जाते हैं और वो अपने पापा का एक old suit उसको पेहने के लिए देती है तो जब उसको वो अच्छा smart लगता है नहां बाल कटने के बाद नहाने के बाद और तब एडला उसको कहती है वाओ यू लुक लाइक कैप्टन वॉन इस था और यह फर्स टाइम था जो उसे रिलाइज हुआ कि हाँ मेरा भी जीवन में कहीं ना कहीं सम्मान है लेकिन आयरन मास्टर कहता है कि मिस्टर यू आ नॉट नील सोलब तुम कौन हो तुम मेरे फ्रेंड नहीं हो और मैं तुम्हें पुलिस के स हैरीब को बूब लाकर पुलिस के हवाले कर सकता हूं लेकिन एडला रिक्वेस्ट करती है कि पापा नहीं कि इसे कम से कम हम कॷ्छमस पर इससे इनवाईट के आदा तो कॷ्मस थक तो हम इसको रहने दे खैर आयरन मास्टर मान जाते हैं और क्रिस्मस से अगले दिन वो दोनों बाप बिटी वहां जाते हैं चर्च में वहां प्रेयर वहां उन्हें पता चलता है कि एक पैडलर है जो लोगों के घरों में घुजाता है चोरी कर लेता है क्रॉप्टर के उसने 30 क्रॉन और चुरा लिये हैं तब इन्हें रिलाइज होता है कि साइद वो पैडलर हमारा समान चुरा कर चला गया होगा ये दोनों बाप बिटी जो हैं वाफिस आते हैं और देखते हैं कि वो जा चुका था लेकिन वो एक गिप्ट छोड़ कर गया था और ये गिप्ट बहुती एक छोटा चुहेदान था जिसके अंदर 30 क्रॉनर रखे हुए दे जब वो एडला ने इसको खोला और एक नोट लिखा हुआ था जिसमें लिखा था I would have been caught in the red trap if you had not given me the title of captain one still यानि ये एडला की कंपेशन और काइंड बिहेवियर था उसकी कंपेशनेट नेचर थी कि वो चेंज हो गया और उसके अंदर सेल्फ रेस्पेक्ट की भावना आ गई और सेल्मा लेगल लॉफ इसके मादिम से मैं यही मैसेज देना चाहती है कि काइंड बिहेवियर और इसमें पूछा गया है कि पैडलर ने कॉटेज को क्यों नोग किया जो रोट साइट पर थी और जो उसका ओनर था उसने उसको कैसे रिसीव किया तो देखें जैसा कि हम जानते हैं कि वो लोनलीनेस का सिखार था क्रॉफ्टर वो बढ़ा अच्छा लगा जब पैडलर को उस उसने रिसीव किया बड़ा वार्मली उससरीव किया इसके साथ जो कार्ड़ का गेम है जो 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 लिसट के नाम से नावता नहीं से वह उसके साथ किया और गोछ कि कि वह इसको जो इसको आए के लिए उसे चाहिए था, ओके, लेट उस डिसकस सेकिंड कुश्चन, वो आज दा ओनर ऑफ रैम्स जो आईरन मेल्स, वाइड रैम्स जो आईरन मेल्स के जैसे कि हमें आपको पता है, आईरन मास्टर वाज दा ओनर और वो रात को इस वज़े से विजट करते थे, क्योंकि वो चाहते थे कि उनकी मेल्स से जो है, वो क्वालिटी आईरन निकले, जिससे कि उनकी क्वालिटी का से वो कोई समझाता नहीं करना चाहते थे, और बैस्ट आईरन उनके मेल्स निकल कर जाए, ऐसा वो रात को इस वज़े से करते थे, और तीसरा question है What were the contents? Very important question What were the contents of the package Left by the peddler On Christmas gift for Adla Will Menson अब देखें Last में peddler ने है Peddler Christmas के occasion पर Iron Master और उनकी बेटी के साथ ठेरा हुआ था अगले दिन वो चला जाता है अब वो उन्हें बिना बताए चला जाता है तो उनके लिए क्या छोड़ कर जाता है As a gift वो एक packet छोड़ कर जाता है और packet में packet में क्या था एक छोटा red trap और वो 30 kroner जो उसने crofter से चुराई थे वो रखे थे और एक छोटा note letter था जिसमें उसने लिखा था कि अगर मुझे Adla ने उसको इतने kind तरीके से इतना respect ना दिया होता तो सायद वो भी चुहेदान में फज जाता कहने का मतलब है कि वो भी change ना होता तो ये आप लिख सकते हैं तो these are the three important questions to be discussed that's all for this video and if you have any query you can write in comment Thank you